हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारी भरवा बेसन मिर्ची, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और झटपट बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए फटाफट बनाते हैं इसे। तो इसके लिए मैंने चार टेबल स्पून बेसन ले लिया है। इसमें हम ज़रा सी हींग डाल लेंगे, एक पिंच के करीब। और अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे, हल्दी पाउडर डाल लेंगे और आमचूर पाउडर डाल लेंगे, जो मैं हाफ टी स्पून डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको ये recipe पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके भी बताएँ कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। और अगर कोई recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएँ, मैं ज़रूर ट्राई करूँगी बनाने की। अब मैंने इसमें ज़रा सी लाल मिर्च डाली है, क्योंकि हम इसको हरी मिर्च में ही भरने वाले हैं, तो ज़्यादा तीखा ना बने इसलिए कम ही डाली है। अब पहले सारे ड्राई इंग्रेडिएंट को मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें ऑयल डालूँगी। ऑयल बस इतना ही डालना है कि ये अच्छा सा क्रम्बली सा बन जाए और इसे अच्छे से मसल मसल के पूरे में मिक्स कर लेंगे ऑयल को। अब इसके लिए मैंने लंबी वाली हरी मिर्च ली है, जिसको मैंने बीच में से कट कर लिया है और कट करके उसके सारे बीज निकाल लिए ताकि ज़्यादा तीखी ना बने। आप ज़्यादा तीखी खाना चाहते हैं तो बीज ना निकालें उसके। अब हम इसमें हमारा ये तैयार किया हुआ मसाला फिल करेंगे। अच्छे से दबा दबा के भर लेंगे हम इसको। ये देखिए, ऐसे मैं बाकी की भी भर लेती हूँ। और अब इसको फ्राई करने के लिए मैंने पैन में ज़रा सा ऑयल लिया, इसमें ज़्यादा ऑयल की भी ज़रूरत नहीं होती है। दो छोटे चम्मच ही ऑयल लिया है और हींग जीरे का तड़का दे दिया है। अब बिल्कुल फ्लेम को लो कर लिया है मैंने और अब हम तैयार की हुई सारी मिर्ची इसमें डाल लेंगे। और अब इसके ऊपर हम ज़रा सा पानी स्प्रिंकल कर लेंगे, एक से दो टेबल स्पून, जिससे हम खाना खाते हैं ना, चावल खाते हैं ना, बस उसी चम्मच से हम एक से दो चम्मच वो पानी छिड़क लेंगे इस पर और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको ढक के दो मिनट तक अच्छे से फ्राई होने देंगे। अब दो मिनट बाद हम इसको वापस पलट लेंगे और पलट के फिर से ढक के इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे दो मिनट तक और फ्राई कर लेंगे। सारी पलट लिए मैंने, वापस ढक लेंगे हम इसे। तो अब ये हमारी भरवा बेसन मिर्ची तैयार है। तो फ्रेंड्स, आपको recipe कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें और आप भी इसे ऐसे आसानी से घर पे बनाएं और एंजॉय करें। Thank you.